हेलो एवरीवन, नमस्कार सभी को, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube platform Teachers Spotlight by JRF Adda पे। तो बात अपन करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, DSSSB exam के लिए जो आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है कि किस Subject को, किस विषय को हमें कितना समय देना है। ये एक बड़ा सा जो क्वेश्चन है हमारे सबके, जो भी हम लोग तैयारी करते हैं कभी ना कभी हमारे जहन में, हमारे दिमाग में आता ही है। तो क्लैरिटी के साथ जो है आज अपन इस सेशन में पूरे की पूरी जो है बात करने वाले हैं। उससे पहले बोलना चाहूंगा कि चैनल पे यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना है। मेरा नाम है Yogesh, Teachers Spotlight by JRF Adda अपना चैनल है। चैनल पे टीचिंग एग्जाम की जो तैयारी है बहुत बढ़िया तरीके से आप सभी को कराई जा रही है, जिसमें स्पेशली जो आपका जर्नल पेपर है उसको टारगेट करते हुए, ठीक है जी। तो देखो DSSSB की हम लोग बात कर रहे हैं और उसमें हमारा डाउट बन जाता है कि सर जी किस Subject को है कितना समय हमें देना चाहिए और क्या किस विषय को कितना Subject दें। तो देखो हमारे पास है ना दो टाइप के लर्नर है, मैं आप सभी को बताता हूं, सुनना देखना समझ के। मैं पहले बात कर रहा हूं कि जो जिन्होंने जो है अभी अभी जो है तैयारी करना शुरू किया है, बिल्कुल जो है जस्ट अभी न्यूली कमर्स है, अभी अभी जो है तैयारी उन्होंने शुरू करी है। अब यदि मैं आप सभी को बताऊं, पहले उनके बारे में बता देता हूं, फिर जिन्होंने तैयारी कर ली है पिछले तीन दो तीन महीनों से, फिर उनको रिवीजन कैसे करना है वो भी इसी वीडियो में बताने वाला हूं। तो यदि मैं आप सभी को बताऊं कि तैयारी जिन्होंने अभी शुरू करी है, तो हमारा जो DSSSB का पेपर है दो पार्ट में है, चाहे आप टीजीटी का कर रहे हो चाहे आप पीजीटी का कर रहे हो। सर जी एक तो आपका पार्ट ए है जो आपका जर्नल पेपर जिसमें आ रहा है, और एक आपका पार्ट बी है जो जिसमें आपके जो है Subject आपका जिसमें पूछा जाएगा। अब इसमें भी जो है आप सभी के पास सर जी पांच Subject हमारे पूछ लिए जाते हैं। आपका गुरुजी मैथ्स हो जाता है, आपका रीजनिंग यहाँ पे हो गया है, इंग्लिश हमारा हो गया है, हिंदी हमारी हो गई है और जनरल अवेयरनेस हमारा हो गया है, ठीक है। और Subject में आपके Subject में आपके टीजीटी का यदि आप दे रहे हैं तो 100 नंबर का, पीजीटी का यदि आप दे रहे हैं तो 200 नंबर का होगा। ये सारी चीजें सभी को पता है। तो यदि मैं अब इस चीज के बारे में आप सभी से पूछना चाहूं और आप सभी से बात करूं तो चीजें क्या दे रखी है, आप ये देखोगे कि यदि हम लोगों ने अभी अभी से तैयारी शुरू करी है ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा हम लोग लेट है, पर ठीक है, देर आए दुरुस्त आए, हम लोग पहुंचे तो सही। अब क्या स्ट्रैटेजी हमारी होगी, आप ये देखो डेली बेसिस पे, डेली बेसिस पे जो है आप सभी को, आप सभी को हर एक Subject को एक एक घंटा तो पढ़ना ही पढ़ना है, पढ़ना ही पढ़ना है। जैसे मैथ्स को हम लोगों को एक घंटा पढ़ना है, हम लोग को रीजनिंग को, इंग्लिश को, आ, हिंदी को, जनरल अवेयरनेस को। अब इसमें जो है आप अपने अकॉर्डिंग मॉडिफाई कर सकते हैं। मान लो मेरा मैथ्स फॉर एग्जांपल मैथ्स मेरा स्ट्रांग नहीं है, तो मैं गणित को एक घंटा की जगह डेढ़ घंटा या दो घंटे भी मैं कर सकता हूं। मान लो मुझे हिंदी बहुत बढ़िया तरीके से आती है, तो हिंदी को मैं डेली बेसिस पे रिवाइज करने के लिए मैं forty five minutes to one hour भी जो है इसको ले सकता हूं, है ना। तो मतलब कहना क्या चाहता हूं मैं, पार्ट ए को यदि आपने अभी अभी तैयारी शुरू करी है तो डेली बेसिस पे पांच से छह घंटे तो आप सभी को देने ही देने हैं, जो कि आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है।
यदि मैं पार्ट बी की बात करूं, आपके सब्जेक्ट की बात करूं, तो फॉर एग्जांपल मान लो हिस्ट्री पीजीटी कर रहे हो, या मान लेता हूं सोशल साइंस टीजीटी आप लोग कर रहे हो, तो भाई आपको अपने सब्जेक्ट के लिए मिनिमम तीन से चार घंटे तो आपको डेली बेसिस पे देने ही देने हैं। अभी तीन से चार घंटे कैसे देने हैं भैया? रेगुलर बेसिस पे, रेगुलर इन द सेंस कि भैया कि आप एक खुद का टाइम टेबल बनाओ कि भैया दो घंटे मुझे हिस्ट्री का सुबह पढ़ना है, दो घंटे शाम को मुझे पढ़ना है, है ना। तो देखो हम सब जो है इस कैटेगरी की यदि मैं बात करूं टीचिंग एग्जाम की, तो हम सब जो है अडल्ट हैं, हम सब जो है समझदार हैं। हो सकता है कुछ जो है मेरे से भी बड़े होंगे जो तैयारी अभी कर रहे हैं। तो भाई आप लोग जो है खुद के बारे में सबसे अच्छा आप लोग जान सकते हो कि मेरे लिए कौन सा सब्जेक्ट मेरा वीक है और कौन सा मेरा स्ट्रांग है। तो मैं केवल आपको एक आइडिया मैंने दे दिया है कि इतना इतना, तो मतलब चार से पांच घंटे हमारे ये हो गए और तीन से चार घंटे ये हो गए, तो आठ से दस घंटे की तो पढ़ाई भैया आप सभी को इनिशियली करनी ही करनी है। अब चौबीस घंटे हमारे पास दिन में हो रहे हैं, तो क्या हम आठ से दस घंटे हमारे इसमें नहीं दे सकते? हाँ, मुझे पता है कि भाई मान लो कोई वर्किंग होगा तो उनको थोड़ा सा देने में समय जो है दिक्कत परेशानी हो जाती है, बिल्कुल सही बात है। पर मैं ये भी बोल सकता हूँ कि मान लो यदि आप लोग बोलते हैं कि अभी तो सर नहीं हो पाएगा क्योंकि अभी तो आईपीएल चल रहा है, तो चार से पांच घंटे तो भाई हमें जो है आईपीएल देखने में चाहिए, तो भाई मैं आप सभी को बोलना चाहूंगा कि भैया पहले इसको कर लेंगे तो नौकरी लग जाएगी, है ना, ठीक है। तो कोई जो क्रिकेटर कोई महान जो है आप सभी को नौकरी देने नहीं आने वाला है, हार्श रियलिटी है, ठीक है। बिल्कुल मैं भी I am I am also very big fan of cricket या विराट कोहली या जिसकी मैं बात करूं, ठीक है, देखना अच्छा लगता है पर एक लिमिटेड टाइम के लिए। पर प्रायोरिटी जो है अभी आपकी जो प्राथमिकता है, आपकी परीक्षा, आपका एग्जाम होना चाहिए, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप सभी की यहाँ पे बन जाती है। आशा करता हूं कि समझ गए होंगे आप लोग मेरी बात को। तो बाकी जो हम लोग काम कर रहे हैं उसमें से समय काट के थोड़ा सा हमें यहाँ लगा देना है, ठीक है भाई, समझ गए। दूसरे दूसरे टाइप के हमारे जो लर्नर्स होते हैं जो पिछले जो दो से तीन महीने में तैयारी कर रहे हैं, और हो सकता है मैं मान के चल रहा हूं कि उनका उन्होंने जो है अपना 40 टू 50 परसेंट जो सिलेबस है आप सभी ने कवर भी कर लिया है, या हो सकता है उसके ज्यादा आपने कर लिया है। तो वही दो चीजें हमारी सर जी, पार्ट ए और पार्ट बी। अब मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ठीक है, जो जो हमारे सब्जेक्ट है सेम रहेंगे। तो पार्ट ए में आप लोगों को अब जो है ज्यादा से ज्यादा क्या करनी है सर जी, प्रैक्टिस आप सभी को करनी है। क्या करनी है? प्रैक्टिस डेली बेसिस पे। डेली बेसिस पे आप क्या करोगे, हर एक सब्जेक्ट के हर एक, जैसे maths, reasoning, Hindi, English, GA, general awareness, बीस से पच्चीस क्वेश्चन, ये तो मिनिमम है, ये आपके मिनिमम, मैक्सिमम जितने आपकी बस की है, जितनी आपकी श्रद्धा है, मिनिमम तो बीस से पच्चीस क्वेश्चन डेली बेसिस पे आप सभी को लगाने ही लगाने हैं। और यही मैं बात करूं आपके, और साथ में बीस से पच्चीस क्वेश्चन लगा लिए, फिर बचे हुए टाइम में जो भी आपका सिलेबस है वो आप सभी को कवर करना है, ठीक है, जिससे पुराना भी हमारा रिकॉल होता रहे, प्रैक्टिस हम लोग करेंगे। तो same as it is part B, मान लो पचास प्रतिशत आपने कर लिया, तो उस पचास प्रतिशत जो सिलेबस कवर करा है ना, डेली बेसिस पे आपको फिफ्टी तो आपको मिनिमम है 50 क्वेश्चन तो आपको लगाने ही लगाने हैं। इसके अलावा जितना टाइम आप सभी के पास बचता है आप लोग जो है सिलेबस आप लोग जो है कवर अप करो अपना करने पे, ठीक है। अब प्रैक्टिस आप लोग बेटा साथ के साथ करोगे ना तो पिछला जो आप लोगों ने पढ़ा है आप लोग उसको भी नहीं भूलोगे, वो भी एक दिमाग में आप सभी का जो है पॉलिश होता रहेगा। वरना हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग नया पढ़ते हैं पुराना भूल जाते हैं। क्यों भूल जाते हैं? क्योंकि पुराने की हम लोग रिवाइज नहीं किया, रिविजन नहीं किया, उसका अभ्यास नहीं किया, उसकी प्रैक्टिस हम लोगों ने नहीं की। तो एक छोटा सा सिनारियो जो आप सभी के सामने रखा, आशा करता हूं समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसके अलावा कुछ भी डाउट होता है तो बिल्कुल कमेंट में आप लोग पूछ सकते हैं, बता सकते हैं, बिल्कुल आपकी सुनी जाएगी, कमेंट का रिप्लाई दिया जाएगा। बाकी मिलते हैं हमारी रेगुलर क्लासेस में। मेरी जो है शाम को 7 बजे क्लासेस होती है मैथ्स की, जिसमें हम लोग जनरल मैथ्स बिल्कुल बेसिक लेवल से डिस्कस करते हुए चलते हैं, ठीक है जी। तो बिल्कुल देखना ना भूलिएगा एंड बने रहिए Teachers Spotlight by JRF Adda के साथ। Thank you so much.